नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर मीलम शर्मा. इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि विटानोवा D3 सैशे का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है? विटानोवा D3 सैशे को कैसे लेना चाहिए? और विटानोवा D3 सैशे की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं? और यह भी डिसकस करेंगे कि विटानोवा D3 सैशे को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए? विटानोवा D3 एक ब्रैंड नेम है. विटानोवा D3 सैशे के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन कॉलिकलसिफेरोल 60,000 इंडिनाशनल यूनित होता है. विटामिन D3 को कॉलिकलसिफेरोल के नाम से भी जाना जाता है. विटानोवा D3 सैशे का उप्योग शरीर में विटामिन D की क कमी को दूर करने के लिए किया जाता है विटामिन दी शरीर में कैल्शियम के अवशोशन में मदद करता है शरीर में विटामिन दी की कमी होने पर भी कैल्शियम की कमी हो सकती है क्योंकि विटामिन दी शरीर में कैल्शियम के अवशोशन में मदद करता है और शरीर में विटा के लिए कैल्शियम के साथ साथ वितामिन दी भी बहुत ही जरूरी होता है। हमारे शरीर का 99% कैल्शियम हमारे शरीर की हड्डियों और दातों में स्टोर होता है। और बचा हुआ 1% हमारे बलड में होता है। जब हमारे बलड में कैल्शियम की कमी हो जाती है। तब हमारा शरीर हड्डियों और दातों से कैल्शियम लेने लग जाता है, जिसकी वज़से धीरे-धीरे हड्डियां और दांत कमजोर होने लग जाते हैं. हड़िया कमजोर होने की वज़ा से हड़ियों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी फ्रैक्चर हो सकता है। कैल्शियम और विटामिन D की कमी की वज़ा से दांतों की जड़े कमजोर हो जाती हैं और दांत भंगुर होकर तूटने लगते हैं। और छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी होने पर उनके दांतों को निकलने में देरी हो सकती है, या लंबा समय लग सकता है, बच्चों में कैल्शियम की कमी लंबे समय तक रहने पर उनकी हाइट भी कम रह सकती है, और शरीर में कैल्शियम और विटामिन D की कमी होने पर शरीर की हड्डियों और जोरों में दर्थ रहने की समस्या भी हो सकती है इसके अलावा ओस्टियो मालेसिया होने पर ओस्टियो पोरोसिस होने पर या बच्चों में रिकेट्स होने पर भी डॉक्तर विटानोवा D3 सैशे को लेने की सला दे सकता है रिकेट्स होने पर बच्चों की हड्डिया कमजोर होकर तेरी मेरी हो जाती है और ओस्टियोमालिसिया होने पर हड्डिया कमजोर हो जाती है और शरीर के जोरों हड्डियों व मासपेशियों में दर्थ रहने की समस्या हो जाती है किडनी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में कैल्शियम और विटामिन D की कमी को होने से रोपने के लिए भी डॉक्तर विटानोवा D3 सैशे को लेने की सलाह दे सकते हैं मा का दूद पीने वाले छोटे बच्चों में विटामिन D की कमी हो सकती है क्योंकि मा के दूद में विटामिन D की मात्रा बहुत कम होती है इसलिए मा का दूद पीने वाले बच्चों में विटामिन D की कमी को पूरा करने के लिए डॉक्तर विटामिन D और कैल्शियम की ड्रॉप्स दे सकता है दोस्तों अगर आपको विडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या विडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो सही डोज में विटानोवा D3 सैशे को लेने पर ज्यादा तर व्यक्तियों में विटानोवा D3 सैशे की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन यदि किसी व्यक्ति को वितानोवा D3 सैशे को लेने के बाद कोई भी असामान्य लक्षन होता है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए. ज्यादा दोज में वितानोवा D3 सैशे को लेने की वज़ा से शरीर में वितामिन D और कैल्शियम का स्तर अधिक हो सकता है, अब हम डिसकस करेंगे कि वितानोवा D3 सैशे को कैसे लेना रिक्मेंडेड होता है, वितानोवा D3 सैशे को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है विटानोवा D3 सैशे को शाम के समय दूद में मिला कर लेना रेक्मेंडेन होता है आम तोर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर विटानोवा D3 सैशे को सब्ता में केवल एक बार ही लेने की सला देते हैं विटानोवा D3 सैशे की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको विटानोवा D3 सैशे को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे कि विटानोवा D3 सैशे को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए विटानोवा D3 सैशे को लेने के बाद यदि आप लैबोरेटरी में कोलेस्टरॉल की जाँच करवाते हैं तो कोलेस्टरॉल टेस्ट के परिणाम प्रभावित हो सकते हैं प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए ज्यादा हाई डोज में विटामिन D को लेना रेक्मेंडेड नहीं है इसलिए जरुरत पढ़ने पर डॉक्टर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कम डोज में विटामिन D के सप्लिमेंट्स लेने की सला दे सकता है इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए विटानोवा D3 सैशे को लेना रेक्मेंडेड नहीं है विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका विटानोवा D3 सैशे से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं